हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पुष्कर और आप देख रहे हैं techscrew. और आज मेरे पास एक काफ़ी बजट smart watch है Noise Colorfit Caliber. और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं किस तरीके से आपको इसको setup करना है, किस तरीके से यूज़ करना है, कैसे आप अपने स्मार्टफोन के साथ इसको कनेक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर हम इस वॉच का कुछ हाईलाइटेड फीचर बताएं तो सबसे पहला तो इसका प्राइसिंग वन ट्रिपल नाइन, मतलब टू थाउजेंड रुपीज से कम में आपको ये मिल जाता है। और इस प्राइस पॉइंट पे एक वन पॉइंट सिक्स नाइन इंचेस का इसमें आपको T F T L C D touch screen display देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा इसमें आपको Body Temperature Sensor है, SPO2 सेंसर है, हार्ट रेट सेंसर है, ये आपके स्ट्रेस को मॉनिटर कर सकता है। और यहाँ पे चार्जिंग का पिन है जिसकी मदद से जो है ना आप इसको चार्ज कर सकते हैं। आपको बॉक्स में इस तरीके का एक USB type A to magnetic charging cable देखने के लिए मिल जाता है। अब फटाफट से जो है ना हम लोग इसको टर्न ऑन कर लेते हैं। बाकी इसका जो बिल्ट है वो पूरा प्लास्टिक में ही देखने के लिए मिलता है। जस्ट आपको इस बटन को टैप करके रखना है और ये टर्न ऑन हो जाएगा। एक क्यूआर कोड आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अलावा इसके स्ट्रैप पे आपको noise का ब्रांडिंग देखने के लिए मिल जाता है। और ये जो स्ट्रैप का मटीरियल है, I think silicon material है, बट थोड़ा सा रबर टाइप का फील हो रहा है, उतना सॉफ्ट नहीं है, बट ये रिप्लेसेबल है, आप कस्टमाइज कर सकते हैं स्ट्रैप को इजीली। इसके अलावा इसका अनबॉक्सिंग वीडियो जो है हम ऑलरेडी आपके साथ शॉर्ट्स के थ्रू शेयर कर दिए थे, बट इसमें आपको एक USB type A to magnetic charging cable देखने के लिए मिल जाता है। एक आपको इस तरीके का वेलकम कार्ड देखने के लिए मिल जाता है जिसमें पीछे में किस तरीके से वारंटी रजिस्टर करना है वो बताया गया है। और हम आपको इस वीडियो में बताएंगे किस तरीके से जो ऐप है जिसकी मदद से आप अपने स्मार्टफोन के साथ इस वॉच को यूज कर सकते हैं, उससे भी आप वारंटी रजिस्टर कर सकते हैं, कैसे वो सब कुछ। इसके अलावा यहाँ पे आपको कुछ स्टिकर्स देखने के लिए मिल जाता है और एक Colorfit Caliber का पूरा यूजर मैनुअल है जिसका आपको जरूरत नहीं पड़ेगा अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो। आप अपने फोन के कैमरा से जो है ना डायरेक्टली इस क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। स्कैन करने पे आपको एक वेब पेज का लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे जो एरो है इसके ऊपर आप टैप कीजिएगा और आप डायरेक्टली प्ले स्टोर पे रीडायरेक्ट हो जाइएगा। अगर आपको क्यूआर कोड आप स्कैन नहीं कर पाते हैं ना तो ये जो noise fit app का लिंक है हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिया, आप डायरेक्टली वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या प्ले स्टोर पे आप सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। नाइनटीन एमबी का ये ऐप है, हम फटाफट से इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ऐप जो है वो इंस्टॉल हो चुका है, तो इसको हम यहाँ पे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक चेकबॉक्स मिलता है, इसके ऊपर आपको टिक करना है, अग्री करना है, प्राइवेसी पॉलिसी का एक चेकबॉक्स था। यहाँ पे आप लॉग इन करिएगा। डायरेक्ट लॉग इन करने का आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाता है, फेसबुक के थ्रू, गूगल के थ्रू या फिर डायरेक्टली आप मेल के थ्रू भी लॉग इन कर सकते हैं। यहाँ पे हम गूगल पे टैप करते हैं, आपका गूगल अकाउंट जो आपके android phone में होगा वो आपको दिख जाएगा, उसके ऊपर आप टैप कीजिएगा और उसके थ्रू आप लॉग इन कर लीजिएगा। यहाँ पे फिलहाल जो हमको पेयर डिवाइस का पेज देखने के लिए मिल जाएगा, पेयर डिवाइस के ऊपर हम टैप करेंगे, वाइल यूजिंग द ऐप पे यहाँ पे हम टैप कर दिए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Colorfit Caliber जो है यहाँ पे शो कर रहा है। इसके ऊपर हम सिंपली टैप करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं एक पॉपअप आ गया मेरे वॉच पे पेयर करने के लिए, तो हम यहाँ पे सिंपली इसको पेयरिंग पे टैप कर देते हैं और यहाँ पे हमारा जो है वॉच ऐड हो गया है। तो इस तरीके से हमको Watch Face जो है वो देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे setup प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे हम गेट स्टार्टेड पे टैप करते हैं और हमको कुछ भी सेट नहीं करना पड़ा बिकॉज मेरा जो भी पर्सनल डिटेल था वो ऑलरेडी जो है ना noise fit में हम पहले लॉगिन किए थे तो वो सब कुछ setup किया हुआ था।
अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़ करने जाएंगे तो आपको अपना कुछ पर्सनल डेटा जैसे कि जेंडर आपको बताना होगा, डेट ऑफ बर्थ, अपना फ़ोन देना होगा जिसमें ओटीपी आएगा, वैसा कुछ। इसके अलावा अपना गोल सेट कर सकते हैं कि आप 10,000 स्टेप्स एक दिन में कंप्लीट करना चाहते हैं, अपना स्टेप लेंथ दे सकते हैं, कितना कैलोरी आप बर्न करना चाहते हैं, वो सब चीज़ आप सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका setup जो है वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मल्टीपल टैब्स है। समरी वाला जो टैब्स है इसमें आपका कितना स्टेप्स है, कितना डिस्टेंस कवर किया, कितना कैलोरी, जो आपका स्लीप डेटा है वो सारा यहाँ पे सब कुछ शो करता है। अभी फिलहाल कुछ भी नहीं है। शॉप सेक्शन में अगर आप जाते हैं तो noise का ही कुछ और प्रोडक्ट जो है वो आप यहाँ से देख सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हैं। एक्टिविटी में जो भी आप वर्कआउट करेंगे वो डेटा में भी यहाँ पे शो करेगा। Watch Face पे अगर हम जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि काफी सारा आपको Watch Face का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है और कस्टमाइज Watch Face का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको बाय डिफॉल्ट देखने के लिए मिलता है। मतलब कि आप अपने गैलरी का कोई इमेज या फिर कोई भी वॉलपेपर जो है एज अ Watch Face आप यूज कर सकते हैं। सिंपली आपको यहाँ पे let's go पे टैप करना है। यहाँ पे आपको तीन तरीके का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है। जस्ट क्लॉक का, अब यहाँ पे आप किसी के भी ऊपर सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद कैमरा या गैलरी सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पे जैसे अगर हम गैलरी सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद हम अपना गैलरी जो है वो ओपन कर लेते हैं। उसके बाद हम गैलरी में से कोई भी एक इमेज जो है वो सेलेक्ट कर लेंगे, उसको अगर क्रॉप करना है क्रॉप कर लेंगे। स्केल करने के बाद यहाँ पे आपको ऊपर में राइट का टिक मिलता है, इसके ऊपर आप टिक पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको Watch Face का प्रीव्यू देखने के लिए मिल जाएगा। और यहाँ पे आप अपडेट Watch Face पे टैप कर दीजिएगा और आपका Watch Face जो है ना वो ट्रांसफर होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे आप वॉच पे भी देख सकते हैं और यहाँ पे custom watch face जो है ना मेरे वॉच पे अप्लाई हो चुका है। मेरे गैलरी का एक इमेज जो है एज अ Watch Face हम यूज कर पा रहे हैं। तो मतलब custom Watch Face का ऑप्शन आपको पहले से ही देखने के लिए मिल जाता है। अब यहाँ से हम लोग बैक आते हैं तो तीन तरीके से आप custom Watch Face जो है यूज कर सकते हैं। इसके अलावा 150 से ज्यादा वॉच फेसेस जो है आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अलग अलग सेक्शन है। स्पोर्ट्स सेक्शन में अगर आप यहाँ पे मोर पे टैप करते हैं तो आपको बहुत सारा वॉच फेसेस जो है इनबिल्ट देखने के लिए मिलता है। तो वो सब चीज आप चेकआउट कर लीजिएगा। इसके बाद Watch Face के बाद यहाँ पे आप सेटिंग में जा सकते हैं। सेटिंग में आपको ऊपर में आपका पर्सनल डिटेल शो करता है, यहाँ पे आपका वॉच शो करता है। अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे वारंटी रजिस्ट्रेशन का एक आपको सेटिंग देखने के लिए मिलेगा, इसके ऊपर आप टैप कीजिएगा और यहाँ पे ऑटोमेटिकली Colorfit Caliber ले लिया है। यहाँ पे आप एंटर सीरियल नंबर है, आप डायरेक्टली या तो सीरियल नंबर एंटर कर सकते हैं या फिर यहाँ पे स्कैनर के ऊपर आप टैप कर सकते हैं और इसको अलाउ कर सकते हैं। और उसके बाद जो है ना ये बॉक्स में यहाँ पे नीचे में ये जो आपको दिया है सीरियल नंबर, इसको आप सिंपली इस स्कैनर के पीछे ले आइएगा और आपका ऑटोमेटिकली जो है ना स्कैनिंग प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे स्कैनिंग प्रोसेस कंप्लीट हो गया, सीरियल नंबर जो है वो एंटर हो गया। अब आप यहाँ से इसको सबमिट कर दीजिएगा और आपका वारंटी जो है वो रजिस्टर हो जाएगा। अब यहाँ पे हम लोग ऊपर आते हैं और कनेक्टेड डिवाइसेस में Colorfit Caliber के ऊपर टैप करते हैं। अगर हम सेटिंग्स का बात करते हैं तो यहाँ से आप चेक फॉर अपडेट पे टैप करके जो भी अपडेट आया होगा, फर्मवेयर आया होगा, उसको आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको आइडल अलर्ट देखने के लिए मिलता है। अगर आप एक घंटे से ज्यादा किसी जगह पे बैठे रहते हैं ना तो आपको स्ट्रेचिंग के लिए एक अलर्ट देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि सुबह दस बजे से लेके रात को ग्यारह बजे तक है। इस टाइम को आप चेंज भी कर सकते हैं। आइडल अलर्ट को आपको इनेबल करना पड़ेगा और उसके बाद यहाँ पे अपडेट के ऊपर टैप भी करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे आपको ऑटो हार्ट रेट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जहाँ पे आप ऑटो हार्ट रेट को इनेबल कर सकते हैं। और यहाँ पे अलर्ट वैल्यू है, मतलब कि अगर इस वैल्यू को रखते हैं जैसे 150 बीपीएम, तो अगर 150 से ज्यादा आपका पल्स रेट जाता है ना तो फिर आपको एक अलर्ट भी आ जाएगा। ऑटो हार्ट रेट इनेबल करने के बाद यहाँ पे कोई फ्रीक्वेंसी सेट करने का ऑप्शन आपको देखने के लिए नहीं मिलता है कि इतने फ्रीक्वेंसी पे ऑटोमेटिकली जो है आपका वॉच हार्ट रेट मेजर करते रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पे गूगल फिट का आपको ऑप्शन मिलता है, तो अगर आप गूगल फिट यूज कर रहे हैं तो उसके थ्रू आप जो है यहाँ पे लॉग इन कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको रैपिड आई मूवमेंट का एक ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, इसके ऊपर अगर आप टैप करते हैं तो आप इसको इनेबल कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको एक ड्रिंक वाटर रिमाइंडर देखने के लिए मिलता है, तो अगर आप वाटर रिमाइंडर के तौर पर यूज करना चाहते हैं तो इसको आप इनेबल कर सकते हैं और उसका फ्रीक्वेंसी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं, हर एक एक घंटे पे, दो घंटे पे, तीन घंटे पे, चार घंटे पे, जो भी फ्रीक्वेंसी आप सेट करना चाहें कि उतने देर पे आपको जो है ना वाटर ड्रिंक करने के लिए एक रिमाइंडर आएगा और उस कितना से कितने बजे तक आपको रिमाइंडर चाहिए वो टाइम आप यहाँ से सेट करके अपडेट पे टैप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको सेट डिवाइस टाइम का ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ पे आप फॉर्मेट जो है वो चेंज कर सकते हैं ट्वेल्व आवर और ट्वेंटी फोर आवर, और इसके अलावा सिंक डिवाइस टाइम कर देंगे तो फोन से जो टाइम है वो सिंक हो जाएगा आपके वॉच में। नेक्स्ट यहाँ पे आपको एक कैमरा शटर का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। कैमरा शटर के ऊपर जब हम टैप करते हैं ना तो ये पहले तो परमिशन मांगता है, उसके बाद यहाँ पे ही कोई कैमरा ऐप ओपन हो जाता है। इसमें भी आप देख सकते हैं कि रियर कैमरा जो है वो वर्क नहीं कर रहा है, सिर्फ फ्रंट कैमरा जो है वो वर्क कर रहा है। रियर पे अगर हम टैप कर रहे हैं तो वो कुछ भी शो नहीं कर रहा है। जैसे ही आप कैमरा शटर पे टैप करते हैं तो एक कैमरा का आइकन देखने के लिए मिल जाएगा और इसके ऊपर जब हम शेक कर रहे हैं ना तो यहाँ पे कैप्चरिंग प्लीज वेट लिखा हुआ आ रहा है, तो मतलब ये कैमरा शटर जो है इसमें अपडेट का जरूरत है, ये वर्क नहीं कर रहा है अब फिलहाल अभी के डेट में। कैमरा शटर के बाद नेक्स्ट आपको मिलता है बॉडी टेम्परेचर यूनिट, तो अगर आप इसके ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पे भी प्लीज वेट लिखा आ रहा है। आप बताइएगा क्या आपको भी स्टार्टिंग में ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है? मे भी हो सकता है यहाँ पे अपडेट का ज़रूरत है, बिकॉज कैमरा शटर और बॉडी टेम्परेचर यूनिट दोनों में जब भी हम टैप कर रहे हैं ना ये प्लीज वेट लिखा आ रहा है और कैमरा शटर भी हम आपको दिखाएगी प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम फाइंड डिवाइस के ऊपर टैप करते हैं तो हमारा वॉच जो है वो थोड़ा सा वाइब्रेट करता है, बहुत ही लाइट वाइब्रेट करता है। आप अपने वॉच को ढूंढ सकते हैं इस फीचर का यूज करके। इसके बाद यहाँ पे वेदर सेटिंग मिलता है। वेदर सेटिंग में आपको वेदर अपडेट को इनेबल करना पड़ेगा, तभी जो है ना आपके फोन के थ्रू आप अपने वॉच में जो है वेदर को चेक कर पाएंगे आपके लोकेशन का। फिर यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन एंड अलर्ट में जाना है, तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन एंड अलर्ट को इनेबल करना होगा और परमिशन देना होगा, यस पे टैप करना होगा। उसके बाद नॉइज फिट को नोटिफिकेशन एक्सेस देना होगा, अलाउ करना पड़ेगा। और उसके बाद अगर आप बैक आते हैं, फिर बैक आते हैं तो यहाँ पे आपको जो भी ऐप का नोटिफिकेशन चाहिए उसको आपको इनेबल करना होगा। जैसे एसएमएस का नोटिफिकेशन चाहिए तो एसएमएस का यहाँ से आपको टॉगल इनेबल करने के बाद अलाउ करना होगा मैसेज रीड करने के लिए। फिर कॉल अलर्ट चाहिए तो कॉल के लिए भी आपको अलाउ करना पड़ेगा, कॉन्टैक्ट का, फ़ोन लॉग का एक्सेस देना पड़ेगा। व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन चाहिए तो व्हाट्सएप के लिए। इसके अलावा कुछ सोशल मीडिया का यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है। आपके फ़ोन में जितना भी ऐप्स है सारे का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता है। कुछ सोशल मीडिया ऐप्स जो भी इंपॉर्टेंट है अगर आप देख लीजिए, जिसका आपको नोटिफिकेशन चाहिए आप उसको इनेबल कर सकते हैं। बाकी हम लोग बैक आते हैं तो यहाँ पे माई अलार्म वाला सेक्शन है जहाँ से आप अलार्म जो है वो सेट कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें आपको हैंड वॉश के लिए भी एक रिमाइंडर देखने के लिए मिलता है। इसका भी आप फ्रीक्वेंसी सेट कर सकते हैं, टाइम सेट कर सकते हैं। इसको भी आप इनेबल कर दीजिए, अपडेट पे टैप कर दीजिए। अच्छा लगा ये एक नया फीचर हमको लगा इसमें, तो हैंड वॉश का रिमाइंडर है। फिर माई रिमाइंडर्स में आप कुछ और जो है ना शेड्यूल या कुछ आपका रिमाइंडर है, पर्सनल रिमाइंडर, तो वो सेट कर सकते हैं। क्विक रिप्लाई, जैसे कि कोई कॉल आया, कोई मैसेज आया, तो उसके लिए यहाँ पे आपको पांच क्विक रिप्लाई देखने के लिए मिलता है। एडिट पे टैप करके आप इस क्विक रिप्लाई का जो सीक्वेंस है वो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे जो थ्री लाइन्स है इसके ऊपर टैप एंड होल्ड कीजिएगा और इसको आप ड्रैग एंड ड्रॉप करके जो है ना इसका सीक्वेंस चेंज कर सकते हैं। अगर आपको किसी को इरेज करना है तो आप ये जो माइनस का बटन है इसके ऊपर टैप करके उसको इरेज कर सकते हैं। ऐड पे टैप करके आप कोई नया क्विक रिप्लाई जो है वो ऐड भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे वर्ल्ड क्लॉक का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। इसके ऊपर हम टैप करेंगे और यहाँ पे आप वर्ल्ड क्लॉक में ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम ऐड पे टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको पूरा लोकेशन देखने के लिए मिल जाएगा। जिसका भी लोकेशन का आपको वर्ल्ड क्लॉक चाहिए वो आप यहाँ से ऐड कर लीजिएगा। तो यही कुछ बेसिक सेटिंग्स जो है आपको इस noise fit app में देखने के लिए मिल जाता है। अब फटाफट से हम आपको वॉच का जो भी ओवरव्यू है, जो भी सेटिंग्स है वो दिखा देते हैं। तो यहाँ पे Watch Face के ऊपर अगर हम लॉन्ग टैप करके रखते हैं ना तो यहाँ से आपको बिल्ट इन कुछ वॉच फेसेस देखने के लिए मिलता है जो कि आप स्वाइप करके चेंज कर सकते हैं। इनिशियल इंप्रेशन में हमको जो टच रिस्पॉन्स है वो अच्छा लग रहा है, ठीक है। बाकी आगे देखते हैं। बाकी किसी भी Watch Face के ऊपर आप टैप कर देंगे तो वो Watch Face आपको देखने के लिए मिल जाएगा। Watch Face के ऊपर अगर आप यहाँ पे स्वाइप डाउन करते हैं तो यहाँ पे आपका जो भी नोटिफिकेशंस होगा वो सारा देखने के लिए मिलेगा आपको। Watch Face के ऊपर अगर आप स्वाइप अप करते हैं तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ का आइकन देखने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपका बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है, बैटरी का ग्राफिकल इंडिकेटर है। इसके बाद यहाँ पे आपको पावर सेविंग मोड ऑन करने का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। फाइंड my phone का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है जिसके ऊपर टैप करके आप जो है अपना फोन खोज सकते हैं। स्वाइप राइट करके जो है आप एज अ बैक यूज कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको ब्राइटनेस इंडिकेटर देखने के लिए मिल जाएगा, तो यहाँ पे फाइव लेवल का ब्राइटनेस जो है वो आप सेट कर सकते हैं। ठीक ठाक ब्राइट है, मतलब बहुत ज्यादा ब्राइट है ऐसा हम नहीं बोल सकते डेफिनेटली। उसके बाद यहाँ पे आप डीएनडी यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। फिर इसमें आपको टॉर्च का ऑप्शन मिल जाता है, tap to turn off, tap to turn on. इसके बाद यहाँ पे आपको सेटिंग देखने के लिए मिल जाता है। सेटिंग में सबसे पहले यहाँ पे ब्राइटनेस है, ब्राइटनेस के ऊपर टैप करते हैं तो यहाँ पे आपको फाइव लेवल का ब्राइटनेस मिल जाता है। फिर यहाँ पे वाइब्रेशन है, वाइब्रेशन में आप स्ट्रॉन्ग, मीडियम या फिर लाइट जो है वो सेट कर सकते हैं यहाँ पे, तो हम मीडियम रहने देते हैं। इसके बाद यहाँ पे रिस्ट अवेक मतलब रेज टू वेक का जो फीचर है उसको आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं।
और जो आपका स्क्रीन ऑफ टाइम है वो चीज़ जो है ना आप यहाँ पे फाइव सेकेंड और इसको आप इंक्रीज करके मैक्सिमम आप इसको थर्टी सेकेंड पे लेके जा सकते हैं। तो स्क्रीन ऑफ का टाइम जो है यहाँ पे हम थर्टी सेकेंड कर देते हैं। तो यही दो सेटिंग आपको देखने के लिए मिलता है। इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है डिवाइस इन्फॉर्मेशन, इसके ऊपर टैप करेंगे तो आपको डिवाइस का सारा इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिल जाएगा। फिर यहाँ पे आपको डीएनडी का ऑप्शन मिलता है, डीएनडी को आप यहाँ से इनेबल कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आपको क्यूआर कोड मिलता है, इसके ऊपर टैप करेंगे, ये क्यूआर कोड है जो ऐप को डाउनलोड करने के लिए यूजफुल रहेगा। रिबूट अगर आपको करना है, अपने वॉच को रीस्टार्ट करना है तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं, पावर ऑफ कर सकते हैं, और अगर आपको वॉच को रीसेट करना है तो वो आप रीसेट यहाँ से कर सकते हैं। तो ये सारा आपको सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाता है। Watch Face पे ऊपर अगर आप स्वाइप लेफ्ट करते हैं तो यहाँ पे आपका एक्टिविटी जो है वो शो करेगा। इसके बाद यहाँ पे हार्ट रेट जो है वो शो करता है और हार्ट रेट हम लोग मेजर भी कर लेते हैं। सो यहाँ पे हम वॉच को पहन लिए हैं, टैप टू मेजर पे टैप करते हैं तो यहाँ पे हमारा हार्ट रेट जो है वो मेजर करना शुरू हो गया है। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा हार्ट रेट जो है वो मेजर हो रहा है, फ्लक्चुएट भी हो रहा है। फिर यहाँ पे स्वाइप करते हैं तो ये स्ट्रेस मेजर कर सकता है, टैप करते हैं तो स्ट्रेस जो है वो भी मेजर कर रहा है ये। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्ट्रेस भी जो है वो मेजर हो चुका है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक ब्रीदिंग का शॉर्टकट देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे वन मिनट और इसमें जो है ना फास्ट, मॉडरेट और स्लो तीन तरीके का ब्रीदिंग स्पीड जो है वो रख के मेडिटेशन कर सकते हैं या फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइज जो बोलते हैं वो आप कर सकते हैं। फिर आपको यहाँ पे एक म्यूजिक कंट्रोल भी देखने के लिए मिल जाता है। अब अगर हम अपने फ़ोन पे कोई म्यूजिक प्ले करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फ़ोन पे जो म्यूजिक प्ले हो रहा है वो यहाँ पे शो कर रहा है और यहाँ से हम टैप करके इसको पॉज कर सकते हैं। इसके अलावा यहीं से जो है ना हम वॉल्यूम को इंक्रीज भी कर सकते हैं, बट वॉल्यूम को डिक्रीज ही कर देते हैं। इसके अलावा यहाँ से आप नेक्स्ट ट्रैक पे जा सकते हैं और यहाँ से आप टैप करके प्रीवियस ट्रैक पे भी जा सकते हैं। तो म्यूजिक कंट्रोल जो है वो यहाँ पे प्रॉपरली वर्क करता है। फिर म्यूजिक कंट्रोल के बाद यहाँ पे आपको Watch Face देखने के लिए मिल जाएगा। वापस से इस साइड आप जाएंगे तो music, breathe, stress, heart rate, activity और फिर Watch Face आ जाता है। अगर आपको मेन्यू पेज पे जाना है तो आपको इस बटन को टैप करना होगा Watch Face पे। इस तरीके से आपको मेन्यू देखने के लिए मिल जाता है। सबसे पहले है noise हेल्थ, इसके ऊपर आप टैप करते हैं तो यहाँ पे आपका एक्टिविटी है, फिर sleep, S P O two, heart rate, इसके बाद बॉडी टेम्परेचर को आप यहाँ से मेजर कर सकते हैं because इसमें आपको पीछे जो है ना ये टेम्परेचर सेंसर देखने के लिए मिल जाता है। बाकी स्ट्रेस हम आपको ऑलरेडी दिखा चुके हैं। स्लीप भी आपका मेजर कर सकता है ये वॉच, तो वो चीज़ आपको मिल जाता है। फिर यहाँ पे आपको क्लॉक पे टैप करेंगे तो आपको alarm, stop watch, world clock और टाइमर का ऑप्शन मिल जाता है। वर्ल्ड क्लॉक में किस रीजन का टाइमिंग आपको देखना है वो चीज़ आप ऐप से सेट कर सकते हैं, कैसे वो हम आपको ऑलरेडी दिखा चुके हैं। फिर यहाँ पे आपको वर्कआउट मोड देखने के लिए मिल जाता है। टोटल सिक्सटी वर्कआउट मोड इसमें आपको देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग अलग कैटेगरी है, जैसे रनिंग स्पोर्ट्स है, इसमें आप टैप करते हैं तो फिर आउटडोर रनिंग, वॉकिंग, ट्रेडमिल है।
तो इस तरीके से आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। बहुत सारा इसमें वैरायटी ऑफ स्पोर्ट्स का सपोर्ट देखने के लिए आपको मिल जाएगा। बाकी इस बजट में एक चीज़ है जो हमको अभी तक इम्प्रेस किया है, वो है इसका टच रिस्पॉन्स। मतलब बहुत ही अच्छे से टच वर्क कर रहा है, कभी भी ऐसा नहीं हो रहा कि टच कर रहे हैं और वो चीज़ जो है वो रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है। फिर यहाँ पे आपका स्पोर्ट का रिकॉर्ड है, जो भी आप Sports Mode को यूज़ करते हैं, जो भी आप एक्टिविटी करते हैं, वो सारा रिकॉर्ड आपको यहाँ पे मिलेगा। फिर यहाँ पे आपको वेदर का जो भी अपडेट है वो देखने के लिए मिल जाएगा। यहाँ पे अपकमिंग डेज का आपको वेदर देखने के लिए मिल जाएगा और वेदर को आपको पहले अपने ऐप से इनेबल करना पड़ेगा वेदर अपडेट को। फिर यहाँ पे आपका म्यूजिक कंट्रोल जो है वो आपको देखने के लिए मिल जाता है। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको ब्रीदिंग के लिए एक्सरसाइज मोड या ब्रीदिंग मोड जो है वो देखने के लिए मिल जाता है। फिर यहाँ पे रिमाइंडर है जो आप यहाँ पे देख सकते हैं और ये रिमाइंडर आप ऐप से सेट कर सकते हैं अपने फ़ोन के थ्रू। फिर यहाँ पे आपको फ्लैश लाइट का ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, टैप करके टर्न ऑन, टैप करके टर्न ऑफ, और ठीक ठाक ब्राइट लगा हमको, मतलब उतना ज़्यादा नहीं है, TFT display के हिसाब से अच्छा ब्राइटनेस लेवल हमको लगा इसका, टॉर्च का भी और नॉर्मल स्क्रीन का भी। फिर यहाँ पे आपको वॉच फेसेस जो बिल्ट इन पांच वॉच फेसेस है वो चीज़ आप यहाँ से भी सेट कर सकते हैं और सिंपली यहाँ पर टैप कर देना है, आ जाएगा। वॉच फेसेस के बाद यहाँ पे आपको सेटिंग है और ये पूरा सेटिंग जो है हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं। सो फ्रेंड्स, बस इतना ही सा बेसिक इंटरफेस जो है आपको इस वॉच का देखने के लिए मिल जाता है। ओवरऑल टू थाउजेंड रुपीज़ में हमको ये वॉच जो है वो काफ़ी अच्छा लगा। बहुत सारा फीचर्स आपको Body Temperature Sensor देखने के लिए मिल जाता है जो कि जनरली इस प्राइस पॉइंट पर आपको बहुत कम वॉचेज में देखने के लिए मिलता है और स्पेशली इसका टच रिस्पॉन्स अच्छा है। सिर्फ battery life का अगर बात करें तो battery life के लिए हमको इसको यूज़ करना पड़ेगा और यूज़ करने के बाद एक प्रॉपर review के में जो है ना हम आपके साथ शेयर कर देंगे, या फिर आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा battery life. हम इसको वन वीक यूज़ करेंगे और उसके बाद जो है ना हम अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर कर देंगे। बाकी custom watch face कैसे अप्लाई करना है वो सब कुछ हम आपको इस वीडियो में बता दिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। इससे रिलेटेड कोई भी आपका डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसको कहाँ से परचेज करना है उसका लिंक हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, जय हिंद। जब आपके फ़ोन पे कोई कॉल आता है ना तो कुछ इस तरीके से आपको नोटिफिकेशन जो आपके वॉच पे देखने के लिए मिल जाएगा, जहां ऊपर में आपको कॉल को कट करने का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा आप यहाँ से जो है ना साइलेंट कर सकते हैं, आपके फ़ोन पे जो रिंग बज रहा होगा वो साइलेंट हो जाएगा, आपके वॉच में जो नोटिफिकेशन आ रहा है वो भी साइलेंट हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक एरो का सिंबल दिख रहा है जिसकी मदद से आप क्विक रिप्लाई दे सकते हैं। तो अगर आप इसके ऊपर टैप करते हैं तो जो आपको पांच तरीके का क्विक रिप्लाई ऐप में हम दिखाए थे वही आपको यहाँ पे दिख रहा है। किसी के ऊपर भी अगर आप टैप करते हैं ना तो वो क्विक रिप्लाई जो है वो सेंड हो जाएगा और कॉल जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा। जब आपके फ़ोन पे कोई मैसेज आता है तो कुछ इस तरीके से नोटिफिकेशन जो है वो आता है और उस नोटिफिकेशन को अगर आप फर्स्ट टाइम में नहीं देख पाते हैं तो सिंपली आप वॉच Face पे स्वाइप डाउन करके भी उस नोटिफिकेशन को यहाँ पे देख सकते हैं। नोटिफिकेशंस को अगर आपको डिलीट करना है तो डिलीट का एक सिंबल देखने के लिए मिलता है, टैप करके आप नोटिफिकेशंस को डिलीट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन जो है वो हम इनेबल किए हुए हैं और अगर कोई व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन आता है तो मेरे फ़ोन पे तो आ रहा है बट मेरे वॉच पे नहीं आ रहा है। तो ये व्हाट्सएप नोटिफिकेशन के साथ इशू है और noise को इसको अपडेट के थ्रू फिक्स करने का ज़रूरत है। तो व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन फिलहाल जो है वो वॉच पे रिसीव नहीं हो रहा है।